तो गाइज़, इस विज्ञापन को देख के लगता है कि मध्य प्रदेश सरकार की नींद थोड़ी सी खुल गई है, थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं। तो मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय जबलपुर का विज्ञापन जारी हुआ है और आपके इसमें पद क्या रहने वाले हैं, आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, ये सारी बात अपन करते हैं। तो वीडियो के अंत तक आप बने रहिएगा। और देखिए, ग्रेड टू शीघ्र लेखन मतलब तेज़ी से लिखना ग्रेड ही, और ग्रेड थ्री इसमें है कोर्ट मैनेजर स्टाफ के लिए भर्ती हैं, और सहायक ग्रेड थ्री एवं सहायक ग्रेड जैसे इंग्लिश नॉलेज है ना के पदों के लिए ये नियुक्ति विज्ञापन जारी हुआ है। ठीक है, अब आप ऑनलाइन आवेदन कब कर पाएंगे? तो तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस बारह बजे से पीएम। ठीक है, और आवेदन करने की अंतिम तिथि आपकी एक महीना की दी हुई है। ठीक है, तीस बारह तक आप आवेदन कर पाएंगे। बाद में अब क्या उसके बाद यहाँ दिया है प्रारंभ या प्रारंभिक परीक्षा की तिथि। ठीक है, तो ये बाद में बताएंगे ये लोग, और मुख्य परीक्षा की तिथि बाद में बताएंगे, अभी कुछ नहीं बताया, अभी इन्होंने लोगों ने इतना ही बताया है। तो चलिए आगे और महत्वपूर्ण बिंदु समझ लेते हैं। अगर चैनल पे नए तो Subscribe करना बिल्कुल ना भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिएगा, क्योंकि मध्य प्रदेश की नींद कहीं ना कहीं सरकार की खुली है और हमारे युवाओं का हाल बहुत ही बेहाल है, बहुत ख़राब कंडीशन है मध्य प्रदेश में। अब फ्रेंड्स कुछ नया है तो यहाँ पे आप बहुत सबसे इम्पोर्टेंट जो टॉपिक है इनको समझ लीजिए। संपूर्ण चयन, संपूर्ण चयन भर्ती में होने क्या वाला है यहाँ पे कि रिक्त पद है तो अर्हताएं क्या होनी चाहिए, अभ्यर्थियों की चयनाधिकार आदि के संबंध में मध्य प्रदेश जिला न्यायालय स्थापना भर्ती सेवा की शर्तें नियम दो हज़ार सोलह व संबंधित नियम व प्रावधान लागू होंगे। अभ्यर्थियों के मध्य प्रदेश राज्य के रोजगार कार्यालय से आपका पंजीयन होना चाहिए, जो कि जीवित अपडेट होना चाहिए। अगर आप, आपका अपडेट नहीं है तो उसकी डेट देख लीजिएगा आप। अभ्यर्थी केवल एक ग्रुप में ही आवेदन कर पाएंगे, है ना। एक से अधिक ऑनलाइन आवेदन प्रस्तुत करता है तो संज्ञान में आने पर उसकी सभी ग्रुप पदों हेतु अभ्यर्थी निरस्त की जाएगी। इसलिए आप इस चक्कर में मत पड़ना, किसी एक ही फील्ड में करना, ठीक है। ग्रुप ए के पदों की योग्यता अभ्यर्थी के पद की वरीयता चुननी होगी, जो एक बार भरे जाने के बाद उसे वापस वो चेंज भी कर सकता है, ठीक है। अपरिवर्तनशील रहेगी, थोड़ी अपरिवर्तनीय रहेगी, मतलब चेंज नहीं कर सकता गाइस, I am sorry. निम्न पद की वरीयता देने पर मेरिट में अधिक अंक आने पर भी दूसरा कोई फील्ड आपको नहीं मिलेगी। जिस योग्यता मतलब आपने जिस भी ग्रुप में फॉर्म डाला है उसी में आपको मिलेगा, ठीक है। अभ्यर्थियों से अपेक्षित कि चयन प्रक्रिया से संबंधित आगामी प्रक्रिया की जानकारी प्राप्त करने के अनुक्रम में मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की आधिकारिक वेबसाइट पर प्राप्त करने के लिए आप visit कर सकते हैं, ठीक है।
अब ऑनलाइन आवेदन होंगे और इसी के साथ अर्हताकारी अंक सूची और प्रमाण पत्र से भिन्न नहीं करेंगे, ठीक है। समयक व सही रूप में से भरे गए आवेदन पत्र जिनके साथ विहित शुल्क अदा किया गया है मान्य होंगे, अन्यथा नहीं, मतलब शुल्क जो है वो अदा आपको करना होगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए आप कुल पद, ठीक है, वेतन भी दे दिया भैया, यहाँ पे वेतन पहले दिखा दिया गया, अब इतने पैसे मिलेंगे अपने को। शीघ्र लेख ग्रेड टू एक सौ आठ पद हैं और ग्रेड थ्री एक दो सौ पाँच पद हैं और कोर्ट मैनेजर स्टाफ में ग्यारह पद हैं। उसके बाद सहायक ग्रेड थ्री नौ सौ दस पद हैं, बहुत अच्छे पद दिए हैं वैसे। उसके बाद सहायक ग्रेड थ्री इंग्लिश नोइंग इसमें ट्वेंटी वन टोटल बारह सौ पचपन पद है, ठीक है। आगे समझते हैं, सातवें वेतनमान के अनुसार यहाँ पे पेमेंट होगा। प्रत्येक प्रवर्ग के नियमित रिक्त पदों हेतु, जैसे कि आपका S C S T O B C उस कैटेगरी के अंतर्गत दिया हुआ है, एस सी एस टी सभी का, ठीक है। इसके अलावा अगर आप अधिक जानकारी चाहते हैं तो जैसे कि सिलेबस, इससे संबंधित क्लासेस और सारी चीज़ें, तो मैं एक लिंक दे दूंगा आपको मेरी वेबसाइट का, वहाँ पे भी आप visit कर सकते हैं ता-, ताकि आपको free of cost study material भी मिल सके। ओके बॉयज़, तो यहाँ पे कैटेगरी वाइज पद को शो किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप जनरल उनपचास किसमें, शीघ्र लेख ग्रेड टू में, ओबीसी पंद्रह, एससी सत्रह, एसटी सत्ताईस और यहाँ पे कुल रिक्तियों में श्रेणीवार महिलाओं के लिए, और महिलाओं के लिए यहाँ पे नौ एक दो और ये रेशो आपको दिख रहा है, ठीक है। तो गाइस इसी प्रकार से इसमें सर्वाधिक जो पद दिए गए हैं सहायक ग्रेड थ्री में दिए गए हैं और यही देखते हुए लोग जो हैं अधिकतर आवेदन इसी में करेंगे, ठीक है। तीन सौ छाछठ इसमें देखिए आप जनरल का और एक सौ छत्तीस ओबीसी, एक सौ तिरपन एससी और एसटी दो सौ पचपन। पहली बार ऐसा लग रहा है कि कैटेगरी को पद दिए गए हैं, मतलब जैसे कि यहाँ पे अभी ओबीसी आरक्षण का मुद्दा तो चल ही रहा था, एससी को सोलह परसेंट है ना, सोलह परसेंट आरक्षण है, एसटी को बीस परसेंट आरक्षण है। उसके बाद सत्ताईस का चल रहा था ओबीसी का, तो ये इसके बारे में कोई भी क्लियर नहीं होने की वजह से देखते हैं इसमें अगर हो, ठीक है। इसके अलावा जो पद जो परसेंटेज बच रहे हैं वो जनरल के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद जो इसके अंदर जनरल के अंदर रिजर्व कोटा है उनके लिए भी है। अब पदों की अर्हताएँ, ठीक है, यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए देखिए, स्टेनोग्राफर ग्रेड टू के लिए graduation in any discipline from recognised university, ठीक है, यहाँ पे अर्हताएँ दी हुई सी पी सी टी अगर आपके पास है, ठीक है, एमपी एजेंसी, इसके अलावा और भी institute M A P I T और Hindi shorthand exam passed with speed. अब यहाँ पे आपको स्पीड चाहिए भैया, टाइपिंग अगर आपको आती है तो सौ वर्ड प्रति मिनट, बहुत ज़्यादा स्पीड चाहिए भैया, है ना। तो ये सारी चीज़ें अगर आपके पास हैं उसके बाद आप इसमें कर पाएंगे वैसे आवेदन, यानी ये सारे ऑप्शन दिए हुए हैं आपके लिए वैसे। इसके बाद टेस्ट होगा, इसमें दिया है जैसे फर्स्ट एग्ज़ाम होगी फिर सेकंड एग्ज़ाम होगी। तो जो पहली एग्ज़ाम होगी आपकी, इसमें आपको जैसे कि कॉमन होगी सबकी। दूसरी एग्ज़ाम जैसे कि आपने आपने कौन सा ग्रेड चयनित किया है, जैसे कि टाइपिंग वाला किया है तो आपको वहाँ पे टाइपिंग करनी होगी, है ना, ये सारी चीज़ें। चलिए और भी खुलासा हो ही जाएंगे, ठीक है। उसके बाद दूसरे वाले में भी यही बात है, एक मिनट थोड़ा सा, कुल मिला के स्टेनोग्राफर जो हैं उन लोगों के लिए यहाँ पे अच्छा खासा मौका है, जैसे कि Hindi shorthand and exam passed with speed, ठीक है, अस्सी वर्ड प्रति मिनट। जो स्टेनोग्राफर हैं उन लोगों के लिए यहाँ पे अच्छा मौका है, उन लोगों के लिए ज़्यादा पद यहाँ पे हैं उपलब्ध। असिस्टेंट ग्रेड थ्री है ना, सभी में यहाँ पे C P C T score card exam passed from M P agency है ना, यहाँ से मांग रहा है। और यहाँ पे P G D C A D C A का कोई भी मेरे को अभी तक यहाँ पे नहीं दिखा है। तो यार ये लोग तो सी पी सी टी मांग रहे हैं, काश मैं भी कर लेता क्योंकि मेरे पास स्पीड है। और चलिए ग्रेजुएशन और ये चीज़ें हैं, कॉमन चीज़ें, ये सारी आ ही जाएगी आपकी। तो चलिए पहली मध्य प्रदेश सरकार ने यहाँ पे आपके सामने जो है विज्ञप्ति जारी की है, और अधिक जानकारी पता लगने पर मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। तो आरक्षण संबंधी टिप यहाँ पे है, आरक्षण, अधिकतम उम्र, छूट, सारी चीज़ें जो हमेशा मिल रही है वो मिल ही रही हैं, है ना, ठीक है। और कोई प्रॉब्लम, कोई जानकारी, कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि अर्हताएँ देखिए यहाँ पे अर्हताएँ दी हुई है पाँच। अपनी उम्मीदवारी के लिए भर्ती हेतु किसी तरीके से समर्थन प्राप्त किया हो या इसके लिए प्रयास किया हो, प्रतिरूप किया हो या कराया हो, है ना। निम्नलिखित मामलों में उल्लंघन करने उल्लंघन करने वाले अभ्यर्थियों को अभियोजन किया जा सकेगा और या चयन के लिए उसकी उम्मीदवारी निरस्त की जा सकेगी।
अगर कोई भी हमने गलत किया है, हमारे पास डॉक्यूमेंट गलत हैं, फ्रॉड हैं, तो इसी के संबंध में है ये, तो आप का सब कुछ निरस्त हो जाएगा, ठीक है। आयु गणना चालीस वर्ष अनारक्षित में, ठीक है। उसके बाद कोई शासकीय कर्मचारी रहा है तो पाँच वर्ष की छूट है। अनुसूचित जाति जनजाति भी पाँच वर्ष की छूट है और जनरल को छोड़ के सभी को पाँच वर्ष की छूट दी हुई। इसके अलावा शुल्क आपका आवेदन रहेगा, परीक्षा शुल्क दो सौ रुपये, सेवा प्रदाता के देय पोर्टल व अन्य शुल्क पाँच सौ सतहत्तर रुपये, यानी कि सात सौ सतहत्तर लपक के पैसे लिए जा रहे हैं भैया, ठीक है। और मध्य प्रदेश मूल निवासी अभ्यर्थियों हेतु पाँच सौ सतहत्तर रुपये लिए जाएंगे। वाह भाई, पैसे कमाना है ही है, वो तो सरकार के पास जाना ही है। पोर्टल चार्ज और सारी चीज़ें करके सारी चीज़ें आपकी लगेगी सही। खंड स भर्ती की योजना, प्रारंभिक परीक्षा ऑनलाइन होगी, मुख्य परीक्षा उसके बाद जो भी है अर्हता के हिसाब से आपने जो भी ग्रेड चयन किया है, है ना, सौ अंकों की होगी और ऑनलाइन ही आयोजन होगा आपका। प्रवेश पत्र भी ऑनलाइन आपकी वेबसाइट पे मिल जाएगा। वैसे डब्ल्यू यहाँ पे दिया W W dot M P H C dot government dot in पर मिल जाएगी। परीक्षा केंद्र आवंटित हो जाएंगे, कोई दिक्कत है नहीं। अब दोस्तों सिलेबस, सिलेबस क्या रहने वाला है गाइस, वीडियो लंबा हो रहा, कोई दिक्कत नहीं है। जीके जीएस इंक्लूडिंग रहेगा, ठीक है। जीके ऑफ एमपी, एमपी का भी इसमें इंक्लूड रहेगा। नंबर ऑफ क्वेश्चन मार्क्स एक नंबर का, इसमें माइनस मार्किंग का कोई फंडा नहीं है, ठीक है। मैथ्स रीजनिंग करके बीस नंबर का और जीके जीएस ये एमपी एमपी सब मिक्स रहेगा इसमें। जीके जीएस मतलब समझ रहे हो आप सब कुछ, विज्ञान इसमें आ गया है, इसमें जियोग्राफी आ गई, हिस्ट्री आ गई, इसमें सब सारी चीज़ें, एमपी का जीके सब कुछ आ गया। तो तीस नंबर का ये और ये। उसके अलावा जनरल हिंदी, जनरल हिंदी रहेगी आपकी दस नंबर की, और जनरल इंग्लिश नॉलेज है ना, इंग्लिश नॉलेज रहेगा। जनरल हिंदी दस नंबर, इंग्लिश नॉलेज, इंग्लिश के कुछ वर्ड्स, सिनोनिम्स, अपोजिट्स और ऐसी चीज़ें बीस नंबर। कंप्यूटर नॉलेज बीस नंबर। ये रहेंगे आपके सौ नंबर का पेपर। बहुत अच्छा रहेगा, बहुत अच्छी परीक्षा है ये, ठीक है। आप किसी भी लेवल की परीक्षा की तैयारी कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। दो घंटे का समय आपको मिलने वाला है, मॉक टेस्ट वगैरह और इसमें डिटेल दी हुई है। तो गाइस इससे रिलेटेड मटेरियल भी आपके लिए उपलब्ध करवा दूंगा मैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। और भी इम्पोर्टेंट जानकारी के लिए आप मुझे कमेंट सेशन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसके संबंध में सारी बात हमने कर ली है, है ना। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।